कर लेते हैं pcbl ltd की क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। तो ये वही पुराना चार्ट है, जस्ट लास्ट जो लेवल अपन ने सेट करे थे सेम एज इट इज वही लेवल देखने को मिल रहे हैं। 417, 420 के बाद स्टॉक जा नहीं पाया। ये हालांकि साइकोलॉजिकल लेवल सेट किया था 425, उसके पहले रिजेक्शन आ गई। एज ऑफ साइकोलॉजिकल लेवल पर सेलिंग ज़्यादा रहती है तो वही लेवल दिख रहे हैं, उसके ऊपर तो अपन को कोई डेवलपमेंट देखने को नहीं मिली। हालांकि स्टॉक में अपना जो टाइम किया था वो बहुत सही था, इस जोन से पकड़ा था तो रिटर्न्स भी बहुत अच्छे निकल के आए। अभी भी कुछ लोग ग्रुप में होल्ड करे हैं, तो यहाँ पे 61% रिटर्न ऑलरेडी आ चुके हैं। और अब लोगों के सवाल आ रहे हैं क्या ये वापस से ट्रेंड रिवर्सल है या फिर अभी पुल बैक आने वाला है। वेल, यहाँ पे उम्मीदें बन रही हैं वापस से कि कुछ अपमूव ये दिखाएगा और फिलहाल के लिए इसके नए टारगेट्स भी निकल के आए हैं अकॉर्डिंग टू ब्रोकरेज फर्म। यहाँ पे तो कुछ नजर डालते हैं। एक तो यहाँ पे आती है the newly acquired business of water treatment chemical is doing well while the company has additional diversification plan on speciality chemical, a sharp jump in leverage can hold it back in the near term. Okay, तो यहाँ पे अभी इसमें और पोटेंशियल देखने को तो डेफिनेटली मिलने वाला है। साथ ही साथ जो यहाँ पे ब्रोकरेज फर्म की तरफ से आंकड़े आए, JM Financial has buy call on pcbl with a target price of 445। The current market price of pcbl is 382। तो यहाँ पे ये कुछ अपन को आंकड़े दिख रहे हैं कि भाई 445 के आसपास स्टॉक चल सकता है। रिसेंट का क्वार्टर भी अच्छा रहा, रिजल्ट भी अच्छे रहे। और यहाँ पे इस बार देखें तो एफ आई आई की जो स्टेक है वो 5% के आसपास है और डी आई के 6% के अराउंड। तो स्टॉक में पोटेंशियल तो अच्छा है। लास्ट वीडियो में डिस्कस करे थे मैंने रिजल्ट, वो वहाँ जाके आप चेक भी कर सकते हैं। ओवरऑल अब देख लेते हैं कि स्टॉक में क्या पोटेंशियल रहने वाला है, कैसा क्या चलेगा। हालांकि यहाँ पे देखें तो रेजिस्टेंस जो अपन को देखने को मिलने वाली है वापस से इसी जोन पर रहेगी 412 415। और जब तक ये ऊपर की ये रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं करता है 410 412 की, तब तक इसमें कोई बड़े मूव नहीं आएंगे। हालांकि 445 का लेवल यहाँ कहीं आता है, साइकोलॉजिकल लेवल से 5 पॉइंट पहले है, तो यहाँ तक तो स्टॉक चल सकता है। फाइनली स्टॉक में जो भी अपने मूव देखने को मिलेंगे अपन को वो रहेंगे यहाँ पे आरएसआई के अकॉर्डिंग तो चल सकता है, डेली टीएफ के अकॉर्डिंग वापस से ट्रेंड रिवर्सल आ रहा है शॉर्ट टर्म, क्योंकि यहाँ से अगर आप एक ट्रेंड लाइन बनाते हैं तो आपको थोड़ी सी आप आइडिया लग जाएगा कि कैसे ट्रेंड रिवर्सल हो रहा है। आरएसआई ने यहाँ सपोर्ट लेके बाउंस किया था और सेम एज इट इज यहाँ सपोर्ट लेके भी बाउंस कर रहा है, इसी वजह से कुछ मोमेंटम है, शॉर्ट टर्म हैगा तो थोड़ा स्ट्रगलिंग फेज रहेगा, एकदम से नहीं भागेगा कि भाई 2-3 दिन में ये 445 हो गया, वो तो नहीं रहने वाला है। वीकली टीएफ के अकॉर्डिंग भी अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो वीकली टीएफ पे भी आपको कुछ इसी तरह के सिनेरियो दिख रहे हैं। यहाँ पे स्ट्रेट फॉरवर्ड एक ट्रेंड लाइन बन जाती है और ऊपर की दिशा में फिर से ये चलने के लिए रेडी है। तो फिलहाल के लिए जो टारगेट है 445 यहाँ तक के रहेंगे, बट उसके लिए स्टॉक को एटलीस्ट ये लेवल सस्टेन करना है 410, यहाँ को सपोर्ट क्रिएट हो जाए। बार बार ये साइकोलॉजिकल लेवल से गिर जाता है, 400 का लेवल सस्टेन नहीं कर पा रहा है, यहाँ दिक्कत आ रही है, हैवी सेलिंग है, तो 410 सस्टेन करता है तो फिर भाई 445 445 दूर नहीं है, क्योंकि यहाँ पे 410 के बाद जो नेक्स्ट हर्डल रहेगा वो साइकोलॉजिकल लेवल होगा, वो की रहेगा अपना 425 का यहाँ पे। तो इस जोन को सस्टेन करना बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी ऊपर की दिशा में देखने को मिलेगी।
हालाँकि अभी ये नहीं कहा जा सकता कितने दिनों में चलेगा, क्योंकि मार्केट में आप देखें बियरिश ट्रेंड थोड़ा देखने को मिल रहा है। ओवरऑल ओवरऑल जो मार्केट ट्रेंड है वो थोड़ा बियरिश हैगा। मतलब एज ऑफ आप देखें कि मार्केट सुबह खुलता है अच्छा पोटेंशियल पे, डे एंड तक सारे रिटर्न सबसाइड हो जाते हैं। सेम एज इट इज यहाँ पे भी आप देखें ये कैंडल ऊपर गई रिटर्न सबसाइड, सारी कैंडल में रिटर्न सबसाइड हो रहे हैं। और यहाँ पे जो रिसेंट का अपना सेशन था कल का, उसमें भी रिटर्न सबसाइड होते हुए नजर आए। तो यही सिनेरियो रहने वाले हैं। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि भाई 400 410 निकल जाता है तभी अपन को देखने को मिलेंगे, और एल्स अगर नहीं निकल रहा है तो डेफिनेटली फिर यहाँ कंसोलिडेशन ही करेगा स्टॉक। अगर गिरावट नहीं आ रही है तो कंसोलिडेशन होगा, कंसोलिडेशन में भी कुछ आर एस आई कूल हो जाता है, मे बी फिर अपना मार्केट जब पोटेंशियल पकड़े in a week, next week he potential देखने को मिलेगा। फिलहाल तो अब एज कोई उम्मीद नहीं है क्योंकि एक ही दिन बचा है इस वीकेंड का, तो नेक्स्ट वीक ही देखना पड़ेगा pcbl में कोई अच्छा मूव रहेगा तभी अपना आंकड़े देखने को मिलेंगे। तो आई होप यहाँ पे मैंने pcbl क्लियर कर दिया। स्टॉक में सपोर्ट अपने यही काम कर रहे हैं 375, 373 के साइकोलॉजिकल लेवल, उसके नीचे आता है यहाँ 358 के आसपास एक सपोर्ट रहेगा और नीचे E M A twenty day 350, हालांकि इतने नीचे आया नहीं है, 375 को ज़्यादा फॉलो करके चल रहा है। तो यही अपने सपोर्ट है और यही रेजिस्टेंस है। मोमेंटम है ऊपर के लिए, बट एज ऑफ मैं यही कहूँगा अगर बार बार नहीं निकल रहा है, 410 नहीं जा पा रहा है तो प्रॉफिट बुकिंग कर लीजिएगा, क्योंकि फिर ये करेक्शन डेफिनेटली बनाएगा 350 के लिए, वहाँ पे कंसोलिडेट होकर फिर रैली करेगा ये अच्छी वाली, तो कुछ ऐसे चल सकता है। तो आई होप मैंने pcbl अच्छे से क्लियर कर दिया। एक चीज़ और बता दूं, मैं लाइव सेशंस भी लेता हूँ मार्केट आवर में, सुबह 10 बजे से 1 बजे तक लाइव रहता हूँ और शाम 9 बजे भी लाइव आता हूँ। तो आप अपनी QUERIES क्लियर करने के लिए लाइव सेशन में ज्वाइन कर सकते हैं, इंटरेक्ट कर सकते हैं, QUERIES भी जल्दी क्लियर होती हैं, यूट्यूब पर स्ट्रीम होती है, फ्री ऑफ कॉस्ट होती है, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.